Hello, hello.
ये जो पब्लिक है ये सब जानती है, पब्लिक है। ए बाबू ये पब्लिक है, पब्लिक।
नमस्कार, India TV में आपका स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र चौहान और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश Ye Public Hai Sab Jaanti Hai। इस वक्त हम आए हैं मैनपुरी में। जी हाँ, मैनपुरी वो जगह है जो सपा का किला माना जाता है। और आपको बता दें कि 2017 के आंधी में भी जब BJP की लहर चल रही थी उसमें भी BJP इस किले को नहीं भेद पाई। हालांकि BJP एक सीट जीतने में कामयाब रही थी, लेकिन तीन सीट जो समाजवादी पार्टी है वो जीत कर आई थी। ऐसे में ये कयास लगाया जा रहा है कि क्या इस बार BJP उस किले को भेद पाएगी। और क्योंकि जिस तरीके से लगातार BJP दावे कर रही है कि उन्होंने राज्य में पिछले पाँच सालों में या कहें कि हर विधानसभा में बहुत काम किए हैं, क्या वाकई में ऐसा है? क्योंकि पब्लिक सब जानती है, हम जनता से जानेंगे मैनपुरी की कि क्या वाकई में पिछले पाँच सालों में इस क्षेत्र में विकास कार्य हुए कि नहीं हुए। क्योंकि अक्सर ये माना जाता है कि जिस प्रदेश में राज्य की सरकार होती है और जो विपक्षी पार्टी होती है उनके विधायकों का काम नहीं किया जाता है। क्या वाकई में ऐसा है? क्योंकि लगातार सरकार ये भी दावे कर रही थी कि हमने बिना किसी भेदभाव के कार्य किए हैं, काम किए जनता के लिए, क्योंकि सबका साथ सबका विकास का नारा उन्होंने दिया था। तो क्या वाकई में ऐसा है? क्योंकि पब्लिक सब जानती है और पब्लिक से ही हम पूछेंगे क्या वाकई में ऐसा है कि नहीं है। तो सीधा मैनपुरी की पब्लिक से ही बात करेंगे कि यहाँ बहुत सारे लोग आए हुए हैं, युवा भी हैं, बुजुर्ग भी हैं और व्यापारी वर्ग के लोग भी हैं, तमाम तरह के लोग हैं और पब्लिक से ही सीधा बात करेंगे। सबसे पहले इधर बात करते हैं। सर, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि चुनाव आने वाले हैं, चुनावी संक्रांत हो चुका है, तारीखों का ऐलान हो चुका है, ये बताइए कि पिछले पाँच सालों में इस मैनपुरी सीट में क्या कुछ विकास कार्य हो पाए हैं या हुए हैं कि नहीं हुए हैं?
मैनपुरी में जो भी विकास कार्य हुआ है वो समाजवादी पार्टी की सरकार में हुआ है। इस सरकार में यहाँ कोई विकास कार्य नहीं हुआ है। जहाँ आप ये आ, हम लोगों को जनता के बीच में जहाँ खड़े हैं, ये भी सात करोड़ माननीय मुलायम सिंह जी ने पैसा सैंक्शन किया था, उससे ये लोहिया पार्क बना है। और कोविड नाइन्टीन अभी जो ये महामारी थी उसमें अगर यहाँ देखा जाए तो योगदान सबसे ज़्यादा समाजवादी पार्टी का और सदर विधायक हमारे उनका रहा है। और समाजवादी पार्टी के जो भी विधायक रहे हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा यहाँ महामारी से लड़ने का काम किया है। बाकी यहाँ जो है BJP की तरफ से कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। किसी।
क्या वाकई में BJP की तरफ से कुछ नहीं हुआ है दरअसल?
मैं एक बात जान बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर लोकसभा सांसद आदरणीय आदरणीय Mulayam Singh Yadav जी हैं।
Mulayam Singh Yadav जी हैं,
चार विधानसभाओं में से तीन विधानसभा सपा की सपा की हैं। मौजूदा सदर में हम लोग खड़े हैं, यहाँ भी सपा का विधायक है। तो विकास जो है ना, विधायक निधि मिलती है। अगर हमारे साथी ये कह रहे हैं कि विधायक यहाँ क्या नाम विकास नहीं हुआ है, तो किसकी गलती है? ये विधायकों की गलती है।
चौमुखी विकास हुआ है, क्योंकि चाहे सपा के विधायक हो या BJP के विधायक हो, सरकार ने भेदभाव नहीं किया है।
नहीं, भेद पहली बार ही ऐसा सुना कि भेदभाव हुआ है। कैसे हुआ वो बताता हूँ। एक जनप्रतिनिधि को माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि हम पाँच पाँच करोड़ देंगे। पिछली अखिलेश की सरकार में सभी जनप्रतिनिधि थे, 403 विधायक, सौ निन्यानवे एम एल सी, सबको पाँच पाँच करोड़ रुपए दिए गए थे। ये यहाँ पहली बार ऐसा हुआ प्रदेश में कि जो सत्ता पक्ष का भारतीय जनता पार्टी के विधायक थे उनको तो पाँच करोड़ दिए गए, जो नहीं थे विधायक, दूसरे विपक्षी दलों से विधायक थे, उनको एक रुपया नहीं दिया गया। ये तो एक विकास का इनका मॉड्यूल है पूरी तौर पूरी तौर पे पूरी तौर।
मतलब आपका कहना है कि भेदभाव किया सरकार ने, भेदभाव रहा
जी सरेआम हुआ। भाई ऐसा पहली ये पहली बार हुआ है कि सत्ता पक्ष के विधायक को पाँच करोड़ दिए जाएंगे।
क्या? सिर्फ विकास निधि नहीं मिलने से विकास नहीं हो पाया?
भाई अपोजिशन वाला कैसे कर पाएगा जब आप उसको निधि, वो निधि होती है एक सवा करोड़ रुपया, अब उससे जितना हो सकता वही तो करेंगे।
मतलब आपका ये कहना है कि जो सरकार ने एक निधि तय की थी पाँच करोड़ रुपए पर विधायक के लिए या एमएलसी के लिए, जो विपक्षी दल के एमएलसी या विधायक थे उनको नहीं दी गई है। अब हम बात करेंगे, क्योंकि चुनाव अब आने वाले हैं, ऐसे में जनता से जानना बेहद ज़रूरी कि उनके चुनावी मुद्दे क्या रहने वाले हैं इस बार, क्योंकि जब वोट डालने जाती है जनता तो उनके जहन में रहता है कि हाँ हमारे क्षेत्र में विकास कार्य हुआ है कि नहीं हुआ है। हम कुछ और लोगों से बात करेंगे। भैया ये बताइए कि इस बार जब वोटिंग होगी तो मैनपुरी की जनता के मन में क्या सवाल रहेंगे कि हम किस आधार पर वोटिंग कर रहे हैं, क्या विकास कार्य है या BJP, सपा? एक सेकंड बात कर रहे हैं।
पहले तो मैं आपका बहुत धन्यवाद देता हूँ, आप इस लोहिया पार्क में आए। ये समाजवादी पार्टी की देन और इस बार चुनाव का मुद्दा पूरा इन्होंने जिस तरीके से लोगों को छला है, झूठ के नाम पे, फरेब के नाम पर, इन्होंने कहा था सबका साथ सबका विकास। अभी ये माननीय विधायक जी ने, प्रत्याशी हैं BJP के, इन्होंने अभी कहा कि समाजवादी पार्टी के विधायक यहाँ पे आए, सांसद जी हैं, तो क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं है? क्या विधायक की जिम्मेदारी? सरकार ने कोई बजट नहीं दिया। दूसरी बात, मैनपुरी में जो चल रहा है आज की तारीख में, समाजवादी पार्टी एक मजबूती के साथ, क्योंकि भोगांव में एक बहुत बड़ी घटना हुई, इनके पास कोई जवाब नहीं है। एक मैं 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 वहीं आ रहा हूँ, मैं वहीं आ रहा हूँ, मेरी बात सुनो।
देखिए हम पार्टी पे नहीं जाते हैं, मैं जनता से बात करने आया हूँ इधर।
मैं मैं जो कह रहा हूँ ना, मैं आपने कहा वोट किस नाम पे? वोट महंगाई, बेरोजगारी, इस नाम पे वोट करेंगे लोग और समाजवादी पार्टी को वोट करेंगे। इन्होंने सिर्फ ठगा है लोगों को।
किसी को भी वोट करे, जनता अपने मन में बना के बैठी है।
जी हम भी समाजवादी को वोट करेंगे। नहीं, इन्होंने सिर्फ लोगों को ठगा है ना, मैं बार बार कह रहा हूँ।
आप बताइए क्या क्या मुद्दे रहने वाले हैं चुनाव में?
इस बार महंगाई और बेरोजगारी को लेके वोट किया जाएगा। और मैं आपको बता दूं, इन्होंने पाँच साल मैनपुरी में ना कोई विकास कार्य किया है। इस पाँच साल में सबसे बड़ा मुद्दा रहा कोरोना का। ये बता दें, सौ सैया समाजवादी पार्टी में बन गया था, इन्होंने एल टू बना दिया तो कम से कम लोग जीवित यहाँ के थे।
मतलब आपका कहना है कि इस बार जब वोट जन, जनता डालने जाएगी तो महंगाई और बेरोजगारी मुद्दा रहेगी।
जी।
क्या वाकई में महंगाई बेरोजगारी मुद्दा है?
बिल्कुल रहेगी, महंगाई और बेरोजगारी पे ही चुनाव होगा और यहाँ तो अब बदलाव चाह रहे हैं।
आप युवा हैं, आप बताइए क्या वाकई में बेरोजगारी एक मुद्दा है इस बार?
आ, ये तो किसी से नहीं छुपा है, उत्तर प्रदेश में पिछले पाँच वर्षों से युवा जितना बेरोजगार है और जितना युवाओं को ठगने ठगा जैसा किया गया है सरकार में, युवाओं के लिए कुछ नहीं है। इस बार युवा जो है बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य पर वोट देंगे और ये सब उम्मीद हम लोगों को समाजवादी पार्टी से ही है और इन भारतीय जनता पार्टी से हमें ये उम्मीद नहीं है कि ये कोई कुछ कर पाएंगे युवाओं के लिए।
क्या वाकई में जो बात कह रहे हैं कि उम्मीद नहीं है BJP से सपा ही कर पाएगी?
ये लगभग पाँच साल बीत गए हैं।
क्योंकि ये सपा का गढ़ है इसलिए यह लोग
सोचा था कि केंद्र सरकार में भी भाजपा सरकार है, राज्य राज्य सरकार में भी है।
डबल इंजन की सरकार है।
सोचा था कि कि गढ़ सपा का है तो कोई बात नहीं, कम से कम रोज़गार तो मिलेगा इंसान को। आदमी गैस का चूल्हा, गैस नहीं चला पा रहा है, खाने के लिए बिजली नहीं चला पा रहा है, कोई सिस्टम नहीं है। हर तरह से ना नाकार सरकार हो चुकी है कि इंसान के पास जवाब देने के लिए कि आज के टाइम पे अगर सरकार दोबारा बनती है भाजपा की, तो मुझे लगता है कि इंसान बिल्कुल ही अपने ही अपने ही घर पे मजदूरी कर पाएगा और कुछ नहीं कर सकता।
आप बताइए क्या चुनावी मुद्दे रहने वाले हैं इस बार जब वोट डालने जाओगे तो?
केवल महँगाई और बेरोजगारी और जो राशन दिया गया है उसमें नमक पीस के दिया गया है BJP की तरफ से।
तो नमक, हाँ?
नमक में कांच पीस के दिया गया है।
मिलावट होके आ रही है, भ्रष्टाचार है, करप्शन है।
मिलावट। हाँ ये सबसे बड़ा मुद्दा है। दिया राशन है लेकिन जनता को मारने के लिए दिया है।
देखिए ये बड़ी बात बोल रहे हैं कि राशन दिया जरूर है लेकिन वो मिलावटी राशन है। कुछ और लोगों से बात करेंगे। सर आप बत... हाँ हाँ आप बताइए क्या कुछ कहना चाहेंगे?
किसानों के मुद्दे बात करेंगे। किसानों को सरकार ने लूट लिया है। भाजपा के पक्ष में लोगों ने बहुमत दिया था, तो भारतीय जनता पार्टी ने जनता को लूटा, किसानों को लूटा, व्यापारियों को लूटा, हर वर्ग को लूटा है। अब इस समय विकास पर वोट होगा, ईमानदारी पर वोट होगा। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बहुमत जाएगा, समाजवादी पार्टी सरकार बनेगी। मैनपुरी समाजवादियों का गढ़ है, वो हमेशा रहेगा।
इस, इस बार उस सत्रह की लहर में भी मैनपुरी में कुछ नहीं कर पाए थे।
तीन सीटें जीती थी सपा ने।
तीन जीती थी जी। और इस कोरोना काल में यहाँ के जो विधायक हैं, अगर वो न होते तो शायद कितने लोग जितने कोरोना से मरे उतने ही भूख से मर जाते। विधायक जी ने अपने निजी पैसे से घर घर राशन पहुंचाया, महामारी की चिंता न करते हुए।
यही तो प्रतिनिधि का वो, वो होता धर्म होता है कि अपनी जनता को
जी जी, तो ऐसे ऐसे प्रतिनिधि को ही हम लोग वोट करेंगे।
युवा है वो बेहद परेशान है या वाकई में सिर्फ दिखाने के लिए बात कही जा रही है कि क्योंकि चुनाव आ गया है तो एक बेरोजगारी मुद्दा फैला दो।
सर, युवा बहुत परेशान है और मैं सबसे पहले बता दें, मैं एक छात्र हूँ। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो हुआ है वो किसे नहीं पता है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती ने खुद BJP ने माना है, ओबीसी और एससी का घोटाला हुआ है। छः हज़ार वैकेंसी उन्होंने अलग से दी है। ये ऊँट के मुंह में जीरे के समान है। छः हज़ार वैकेंसियों में क्या होगा? हम लोगों ने BJP वालों को एक खंडहर की तरह समझ लिया है, खंडहर की तरह। अब जिनसे हमें कोई उम्मीद नहीं है, नीलाम हुए घर को, नीलाम हुए घर को हम ठिकाना नहीं बनाते, साफ साफ कहते हैं, बहाना नहीं बनाते। और बिजलियां ही गिरकर जहाँ शर्मसार होती हैं, हम ऐसे BJP वाले खंडरों को अब निशाना नहीं बनाते।
पिछले पाँच सालों में जो विकास कार्य, जैसे कि सब लोगों से बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि कुछ नहीं हुआ है। स्कूल शिक्षा व्यवस्था की बात करें, स्वास्थ्य व्यवस्था की बात करें या सड़कों की बात करें, पानी की बात करें, जो मूलभूत ज़रूरतें होती हैं आम इंसान की, उनकी क्या व्यवस्था है यहाँ पे?
देखिए, ये जनपद हमेशा समाजवादियों को गढ़ रहा है, ठीक है।
सर वो सबको पता है, सबको पता है।
पूरी बात सुनो, पूरी बात सुनो। इस सरकार में जितना भेदभाव हुआ, एक आदमी ने देखिए अभी जिला पंचायत अध्यक्ष में टोटल मुद्दे की बात है।
सर मुद्दों की बात करो ना, राजनीति में क्यों जाते हो आप?
अच्छा, किस बात की बात करें?
बताइए ना, शिक्षा व्यवस्था कैसी है, स्वास्थ्य व्यवस्था कैसी है, पानी कैसा है, बिजली कैसी है?
शिक्षा व्यवस्था इनकी खराब, शिक्षा व्यवस्था खराब, स्वास्थ्य व्यवस्था खराब, बिजली पानी इनका व्यवस्था खराब, गड्ढा सड़कें हो गई दोबारा।
मतलब अंधेर नगरी चौपट राजा है।
सुनो सुनो, दोबारा सड़कें ठीक नहीं हुई। यहाँ जो सड़कें बना दी समाजवादी पार्टी ने, गांव-गांव में गड्ढे हो गए। ये कहते थे गड्ढा मुक्त सरकार देंगे, और गड्ढा मुक्त नहीं गड्ढा युक्त कर दिया इन्होंने। और अगर बात करो, अभी लड़के ने बताया, टेक्निकल बात है कि उनहत्तर हज़ार की वैकेंसी निकली और छः हज़ार इन्होंने और बढ़ा दी, तो विज्ञप्ति है उनहत्तर हज़ार की, तो छः हज़ार बढ़ाकर अब हो गए पचहत्तर हज़ार।
सर कुल मिला के आपके हिसाब से काम नहीं हुआ है किसी भी क्षेत्र में।
हर महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचारी।
चलिए महंगाई, आप बताइए, जो ये बात कह रहे हैं कि सड़कें अच्छी नहीं हैं, गड्ढा युक्त सड़कें हो गई हैं, गड्ढा मुक्त होनी चाहिए थी, बिजली की नहीं आती है, तो फिर यहाँ का इंसान जी कैसे रहा है? परेशानियों में जी पड़ा हुआ है वो तो सारा।
पूरे पाँच साल किसान पे पूरा बिल लिया गया और जब चुनाव आ गया तो आधा बिल करके फिर हमें बहकावे में लिया जा रहा है। कोई नई सड़क नहीं बनी है, पुरानी सड़कें हैं उन पर गड्ढे हो गए हैं। गांव जाओ तो गाड़ी बता देती है कि ये सपा सरकार में काम हुआ है, सरकार में कोई काम नहीं हुआ।
सड़कें नहीं बनी हैं इधर बिल्कुल भी, बिजली की व्यवस्था ठीक नहीं है, और क्या वाकई में ऐसे हालात हैं इधर?
हालात तो वास्तव में ये हैं, क्योंकि जो विकास हुआ था वो सिर्फ समाजवादी सरकार में हुआ है मैनपुरी का। मैनपुरी में सड़कों का हाल वो था जो आदमी बांध से छोड़ो पैदल चलना दुश्वार था। लेकिन अगर डेवलपमेंट की बात की जाए तो समाजवादी के अलावा किसी सरकार में या मैनपुरी डेवलपमेंट नहीं हुआ, इसीलिए समाजवादी सरकार को चुना था। लेकिन डबल इंजन की सरकार होने के बावजूद भी, डबल इंजन की सरकार होने के बावजूद भी मैनपुरी का कोई भी डेवलपमेंट नहीं हुआ। केवल इन्होंने बातें की हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ।
300 यूनिट फ्री बिजली दूंगा, आपको लगता है कि ये फ्री फ्री बांट देना सब कुछ जनता के लिए ठीक है?
नहीं ठीक है, क्यों नहीं ठीक है? क्या क्या कमी है, क्या क्यों नहीं दे सकते हैं?
सरकार में बोझ पड़ता है, बाईस हजार करोड़ का बजट पड़ेगा,
बजट इतना है।
करने में अंतर नहीं है।
और Akhilesh Yadav की कथनी करनी में कभी अंतर नहीं, न पड़ा न पड़ेगा। वो जो कहते हैं वो करते हैं। और BJP वाले लोग अंधकार में हैं, अभी डूबे हुए हैं, उनका सामने आएगा दस में।
कि 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, आपको लगता है कि फ्री मिल जाने से सब कुछ ठीक हो जाता है?
बिल्कुल हो जाता है।
हैं? आपको तो फ्री मिल जाएगी बिजली है।
सबको मिलेगी, हमें अकेले थोड़ी मिलेगी।
क्या वाकई में ऐसा है कि रखरखाव नहीं हो पा रहा है? और जो बात जो जनता बोल रही है कि बिल्कुल यहाँ पर विकास कार्य पिछले कुछ समय में हुआ ही नहीं है,
ये तो आपको सब दिख ही रहा होगा। जो समाजवादियों ने विकास कर दिया उसके बाद भाजपा ने पाँच साल में कोई विकास कार्य नहीं किया, सिर्फ जनता को त्रस्त करने का काम किया, जो महंगाई बढ़ा के व्यापारी परेशान है, आम जनता परेशान है। कोविड काल से लेके कितने लोग परेशान हो गए आने जाने से लेके, ये सब स्थितियां बहुत ख़राब रही हैं, कोई देखने वाला नहीं रहा। हमारे यहाँ के जो विधायक हैं समाजवादी पार्टी के, उन्होंने बहुत राशन दिया है लोगों को, बहुत लोगों की मदद की है अपने घर से निकल निकल के।
तो मतलब आपके लिए कहना है कि समाजवादी पार्टी यहाँ पर काम करती रही है।
नहीं, हमेशा से जी जी।
इसीलिए ये उनका गढ़ माना जाता है।
नहीं नहीं, गढ़ की स्थिति नहीं है। आप लोकल किसी से बात करिए, जनरल, आप जनरली कर रहे हैं बात, और जनरल में बता रहा हूँ आपको, व्यापारी की दुर्दशा इतनी दुर्दशा हो चुकी है, कितने व्यापारियों का व्यापार बंद हो चुका है। सारी स्थिति को आप अंदर मार्केट में और जाइए तो और, और आपको जानकारी होगी। जो यहाँ पे आप सड़कें देख रहे हैं ये समाजवादियों की देन है, भाजपा ने ऐसा कोई काम यहाँ नहीं किया है।
चलिए, ये पब्लिक है, सब जानती है, बता रही है किस तरीके से जो ये Mulayam Singh Yadav यहाँ के सांसद हैं और सपा लगातार जीतती आई है, क्योंकि पब्लिक है, सब जानती है। हम दोबारा बात करेंगे जनता से अभी और ये जानेंगे कि जो बयानबाजी आजकल चल रही है या दल बदलने का प्रक्रिया चल रही है उसको जनता किस तरीके से लेती है, क्योंकि पब्लिक है, सब जानती है। ये पब्लिक है, सब जानती है। देखिए, चुनावी शंखनाद हो चुका उत्तर प्रदेश में और ऐसे में तमाम जो नेता हैं वो दल बदल भी कर रहे हैं। अभी हाल ही में कई नेता ऐसे हैं जिन्होंने BJP से इस्तीफा दे दिया है और समाजवादी पार्टी का दामन थाम लिया है, और ये प्रक्रिया हर बार चुनाव में देखने में आती है। क्या वाकई में इससे जो पार्टियों को फायदा मिलता है? हम और लोगों से बात करेंगे इधर। आप बताइए कि इस वक्त जो राजनीति चल रही है, तमाम जो नेता हैं दूसरी पार्टियों के भाग के दूसरी पार्टियों में जा रहे हैं, इससे पार्टियों को मजबूती मिलती है या सिर्फ अपना वो उल्लू सीधा करते हैं कि जहाँ फायदा दिखा वहाँ चले गए?
सही बात तो ये है कि इस टाइम सबसे ज़्यादा समाजवादी पार्टी ही मजबूत दिखाई दे रही है, इसलिए हर नेता चाह रहा है कि मैं समाजवादी पार्टी में आऊँगा और समाजवादी पार्टी मजबूत होगी और प्रदेश में समाजवादी पार्टी की ही सरकार आ रही है। और जो भी Mainpuri में विकास कार्य हुए हैं, सैनिक स्कूल हो, चाहे इंजीनियरिंग कॉलेज हो, चाहे सड़क हो, नहीं नहीं नहीं, समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी में आया।
सैनिक स्कूल तो BJP के शासनकाल में आया ना इधर।
जितना भी विकास अभी तक हुआ है Mainpuri के अंदर, वो समाजवादी पार्टी की, चाहे शिक्षा का ले लो, चाहे सड़क का ले लो, चाहे भी, कोई भी विकास हुआ, समाजवादी पार्टी के अलावा सिंगल किसी पार्टी।
देखिए, और लोगों से बात करते हैं। जो इस वक्त ये दल बदल की राजनीति चल रही है, चाहे स्वामी प्रसाद मौर्य हो या दारा सिंह चौहान हो, इस्तीफा दे के बैठ गए कैबिनेट से, आपको लगता है कि ये जो ये समय होता है, जो इस तरह के नेता होते हैं वो अपना फायदा देखते हैं ना कि जनता का फायदा देखते हैं?
भैया है क्या कि BJP में जो दलित,
क्योंकि ये सवाल ये सवाल उठ रहा है कि उनकी टिकटें कटने वाली थी,
मेरी सुनिए, जो भी विधायक छोड़ के जा रहे हैं BJP, उनको वहाँ BJP में वो सम्मान नहीं मिला पाँच साल में। अगर पाँच साल बिल्कुल मिल जाएगा, और पाँच साल पहले अगर इन लोगों ने पार्टी छोड़ दी होती तो बेचारे ये सारे विधायक जेल में होते।
सपा में मिल जाएगा।
इसलिए जो है बेचारे टाइम पे पार्टी छोड़ पा रहे हैं वो और अपनी जेल बचा पा रहे हैं। उनको वो सम्मान नहीं दिया गया। दलितों पिछड़ों की पार्टी है ही नहीं BJP. समाजवादी में दलितों पिछड़ों का सम्मान है और रहेगा।
नेता जो दल बदल कर लेते हैं वो मुद्दा बनता है या मुद्दा बनना चाहिए?
नहीं नहीं, मुद्दा बनना चाहिए, लेकिन आदमी जब एक जगह से त्रस्त हो जाता है, जैसे समाजवादी पार्टी का,
पहले पहले बसपा में थे, फिर BJP में आ गए, अब BJP से उनका मन भर गया तो अब सपा में आ गए।
नहीं, ऐसा ऐसा नहीं है, मन भर गया, आदमी की मजबूरी होती है। देखिए आजम खान साहब का क्या किया इस भाजपा ने, ऐसे ही इनने अगर पहले पार्टी छोड़ दी होती, स्वामी प्रसाद मौर्य आज आज पार्टी छोड़ रहे, कल मजबूरी में नहीं आ रहे हैं, अपना सम्मान बचाने के लिए आ रहे हैं।
मतलब मजबूरी में वो आ रहे हैं इधर, हैं?
आज पार्टी छोड़ के कल वारंट हो रहे।
ये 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 कोई कानून है?
आज पार्टी छोड़ी है, कल वारंट कर दिए।
कल वारंट हो गए और
प्रसाद मौर्य जी का अगर पहले छोड़ दिया होता वो जेल में होते, अगर पहले छोड़ दी होती मौर्य जी ने तो वो जेल में होते। भाई ये केवल सवर्णों की पार्टी।
ये पब्लिक है सब जानती है, कह रहे हैं कि सम्मान की लड़ाई उन्होंने लड़ी है और इसीलिए उन्होंने पार्टी को छोड़ा है। हम कुछ और लोगों से बात करेंगे सर। हाँ, आप कुछ कहना चाहते हैं?
जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जो स्वामी प्रसाद मौर्य जी आए हैं पार्टी में, तो जब भाजपा में थे तो बिल्कुल क्लीन थे, कोई गिरफ्तारी वारंट, कोई पुराना केस नहीं खुला था। और ऐसी कौन सी वॉशिंग मशीन थी कि वहाँ से जैसे ही बाहर निकले वैसे ही उनके वारंट हो गए, गिरफ्तारी वारंट जारी हो गए। तो ये बदले की राजनीति करती है भाजपा।
बदले की राजनीति हो गई है,
इसके नहीं नहीं नहीं, इसके पास कोई काम नहीं है।
ये तो सब पार्टियां करती हैं,
मंदिर मस्जिद, हिंदू मुस्लिम, कोई काम नहीं है। तो इस बार चिलम बुझने वाली और साइकिल आने वाली है।
भाजपा बहुत बात करती है कि महिलाओं के प्रति, मैं आपका पूर्व में ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ, जो हाथरस की घटना हुई थी उसके साथ किस तरीके से कुकृत्य किया गया बहन के साथ, और यही मुख्यमंत्री, बाबा मुख्यमंत्री लखनऊ में बैठ करके अधिकारियों से उस बहन को बगैर हिंदू रीति, सुन लीजिए सुन लीजिए, वो तो कानून प्रक्रिया हो रही है, अगर कानून नहीं होता, अगर संविधान अगर अगर संविधान नहीं होता, अगर कानून नहीं होता तो फिर क्या होता?
उसको तो सजा हो, हो चुकी है सब। कानून व्यवस्था भी तो सरकार के हाथ में ही है ना। सरकार ने एक्शन लिया ना, सीबीआई जांच कराई, लोगों को सजा मिल गई उनको।
जो एक्शन लेना, सुन लीजिए, जो एक्शन लेना चाहिए था वो एक्शन समय रहते नहीं लिया गया। आप बताइए कि एक मुख्यमंत्री अपने ऑफिस से डीएम को वहाँ बताएगा कि उसे मतलब रात के अंधेरे में फूको, जानवरों को जानवरों की तरह फूका जाएगा, वो भी हिंदू बेटी थी।
मतलब आप कहेंगे,
और भारतीय जनता पार्टी।
देखिए वो वो मुद्दा वाकई में बहुत बहुत बड़ा मुद्दा था और काफ़ी उठाया भी गया था। हम कुछ और लोगों से बात करेंगे कि जो इस वक्त सपा और BJP में सीधी टक्कर है, लेकिन जो बयानबाजियां वही बहुत चल रही हैं। सपा की हाँ कोई टक्कर नहीं, देखिए इनके लिए कोई टक्कर नहीं है। आप बताइए कि BJP राम मंदिर की बात करती है, Akhilesh Yadav अब भगवान कृष्ण की बात करने लगे हैं, तो क्या ये चुनावी जुमले हैं या वाकई में ये सब लोग मानते हैं इस चीज़ को?
नहीं, हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो केवल जो है किसान, बेरोजगार और छात्रों
विकास की बात कर,
वो तो वो तो बात कर रहे हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है।
के हित की बात करते हैं, वो मंदिर और मस्जिद की बात नहीं करते हैं।
विकास की बात करते हैं लोग।
हाँ, जब भी मंदिर की बात हो, मंदिर कोर्ट का आदेश है, इसमें
नहीं, वो तो कह रहे हैं ना मेरे सपने में भगवान कृष्ण आ रहे हैं। अब
भाई कृष्ण तो सबके हैं और ये जो है ये एक के तो थोड़ी है, भगवान सबके हैं।
भगवान सपने में आ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि भगवान सपने में ना किसी को बताएं, भगवान सपने में आ सकते हैं।
भगवान राम भी सबके हैं, भगवान कृष्ण भी सबके हैं।
राम भी सबके हैं तो कृष्ण भी सबके हैं, कोई स्पेशल भारतीय जनता पार्टी के राम नहीं है। धर्म अगर
से ले लीजिए। धर्म का सर्टिफिकेट अगर लेना है आपको, हिंदू होने का प्रमाण पत्र लेना है तो आप BJP पार्टी ज्वाइन कर लीजिए, आपको हिंदू होने का प्रमाण पत्र मिल जाएगा।
अच्छा, मतलब अगर कोई दूसरा पार्टी में तो उसका वो नहीं है।
अच्छा, चुनाव आता है, चुनाव आता है तभी भाई साहब, चुनाव आता है तभी तभी मंदिर मुद्दा क्यों चलता है?
दूसरी पार्टी में हिंदुत्व हिंदुत्व का प्रमाण पत्र अदर कोई पार्टी, कोई धर्म की पार्टी, कोई जात विशेष की पार्टी अगर बात करनी है तो आप BJP में चले जाइए, आपको धर्म का प्रमाण पत्र दे दिया जाएगा।
चुनाव आता है तभी मंदिर मुद्दा क्यों चलता है?
आप शिक्षा पे बात मत करिए, बेरोजगारी पर बात मत करिए, किसानों के जो अत्याचार हुए हैं इन पर बात मत कर लीजिए।
ये BJP
किसानों की तरक्की के लिए कोई रास्ता ऐसा नहीं निकाला जाएगा जिससे देश का किसान खुशहाल हो।
सर एक बार सुन ले भाई, सुन ले।
हाँ, कुछ बोलना।
से अहम मुद्दा है शिक्षा।
उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा, उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एस सी सबसे भ्रष्ट विभाग है। अभी तक पाँच साल हो गई, एक भी भर्ती सर, एक भी भर्ती नहीं आई।
युवाओं को नौकरी नहीं मिली है। हाँ, भर्ती नहीं हुई है, भर्ती नहीं हुई है।
क्या?
हम कुछ और लोगों से बात करेंगे जो बात कह रहे हैं कि भर्तियां नहीं हो रही हैं, लेकिन सरकार कह रही है साढ़े चार लाख नौकरी हमने सरकारी दे दी है लोगों को।
एक बात महत्वपूर्ण बात बताएं आपको कि नौकरी दी, नौकरी के जो मानक होना चाहिए उस सारे मानकों को नहीं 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 नौकरी किससे मिली?
नौकरी मिली कि नहीं मिली? सरकार तो ये दावा कर रही है हमने दे दी।
वो एक आदमी मुझे ढूंढ के आज तक नहीं मिला कि जिसको नौकरी मिली हो, कोई एक हाथ खड़ा करके कह दे कि नौकरी मिली। इस भीड़ में पूछ लीजिए, किसी के घर में, परिवार में, मोहल्ले में, रिश्तेदार में किसी को नौकरी मिली हो पाँच साल में, तो वो आदमी हाथ खड़ा कर सकता है।
Ye Public Hai Sab Jaanti Hai, बता रही है मैनपुरी की पब्लिक समझदार पब्लिक है, क्योंकि पब्लिक सब जानती है कि काम हुए कि नहीं हुए हैं, चाहे राजनीतिक मुद्दे, क्योंकि ये एक ऐसी जगह है मैनपुरी जहाँ पर राजनीतिक तौर पर देखा जाए तो लोग बहुत सशक्त हैं, उनको पता है कि किस, किस दौर की राजनीति चल रही है और ऊँट किस करवट बैठेगा, क्योंकि ये वो गढ़ माना जाता है, अ, समाजवादी पार्टी का, जहाँ से लगातार वो जीतते आए हैं। Mulayam Singh Yadav यहाँ से सांसद हैं अभी, और उससे पहले लगातार पाँच बार से सपा के सांसद यहाँ से रहे हैं और विधायक भी यहाँ पर लगातार चुनते रहे हैं। तो ऐसे में देखना हुआ कि क्या इस बार की जो ये चुनाव आने वाले हैं उस बार जनता के क्या मुद्दे रहेंगे, क्योंकि पब्लिक सब जानती है, पब्लिक से हमने बात की है और जाना है कि मैनपुरी की समस्या क्या थी, लेकिन जो युवा है यहाँ का वो लगातार ये बात कह रहा है कि उनको रोज़गार नहीं मिला है, महंगाई एक बड़ा मुद्दा है। तो देखना होगा कि इस बार चुनाव में वाकई में क्या महंगाई और रोज़गार सबसे बड़ा मुद्दा रहने वाले हैं।